नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी हर साइज के Tucks डालना यानी कि Plate डालना। जैसे आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि हम कैसे Plate डालें, हर साइज में एक ही साइज से डालना है, पीछे की Plate कैसे डालनी है, तो वो मैं आज आपको आसान और सरल तरीके से बताऊंगी कि हमें कैसे निशान लगाना है और कैसे Plate डालनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये दो कपड़े लिए, तो यहाँ पे इसका जो तीरा है उसको मैंने काट के रखा है, ये हमारा तीरा है। तो सबसे पहले मैं तीरे वाले पे बताती हूँ। आप लोगों की बहुत कमेंट आ रही थी कि Tucks बताओ, प्लेटें बताओ, पीछे की कैसे डालनी है। तो देखिए मैं तो बहुत आसान और सरल तरीके से आपको बताती हूँ। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पे दो तरीके हैं। देखिए सीना किसी का ऊपर नीचे नहीं होता है, बराबर होता है। हाँ, चेस्ट कम ज्यादा होती है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, देखिए हमें सबसे पहले तो जैसे हमारी बत्तीस, छत्तीस, चौंतीस, तीस चेस्ट है तो साढ़े नौ इंच पे हम Tucks का निशान लगाएंगे। अगर हमारी चालीस चेस्ट है, बयालीस चेस्ट है, अड़तीस है, सैंतीस है तो हम दस इंच पे Tucks का निशान लगाएंगे। तो देखिए दो तो हमें निशान लगाने हैं। या आप बत्तीस चेस्ट का बना रहे हैं, चौंतीस का बना रहे हैं तो साढ़े नौ इंच पे, यानी कि छत्तीस चेस्ट तक आप साढ़े नौ इंच पे निशान लगाएं। अगर आप चालीस चेस्ट का बना रहे हैं, बयालीस का बना रहे हैं, अड़तीस का बना रहे हैं तो आप दस इंच पे Tucks का निशान लगाएं। तो दो तरीके हैं निशान लगाने के। अब देखिए हमें Tucks कैसे डालना है कि हमारा बराबर फिटिंग का कपड़ा आ जाए। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जैसे हमने कटिंग कर ली तो जो Tucks है ना वो हमारे एकदम बीच में आने चाहिए। तो वो कैसे आएंगे कि सबसे पहले तो हम अपना फिटिंग का कपड़ा निकालेंगे। जैसे हमारी अड़तीस चेस्ट है तो हमने यहाँ पे साढ़े नौ इंच पे ये फिटिंग का कपड़ा निकाल लिया। साढ़े नौ इंच पे हमने फिटिंग का कपड़ा निकाल लिया। उसके बाद साढ़े नौ इंच का हम आधा करेंगे। देखिए हमारा ये साढ़े नौ इंच है। अब साढ़े नौ इंच का हम इस तरीके से आधा करेंगे इंची टेप को ऐसे, तो यहाँ पे आएगा हमारा पौने पाँच इंच। तो यहाँ पे हम नीचे का Tucks डालेंगे, ये हो जाएगा हमारा नीचे का Tucks. अब देखिए मेन Tucks हमारा ये नीचे का है। अब हमें अपना यहाँ पे इंची टेप को रखना है, दो इंच दूर रखना है हमें इंची टेप। इस तरीके से प्लेटों में हमारा दो दो इंच की दूरी होनी चाहिए। दो इंच की दूरी यहाँ पे भी और दो इंच की दूरी हमें यहाँ पे भी रखनी है। तो इस तरीके से हमें अपना Tucks का निशान लगाना है। अब देखिए ये हमारा जो Tucks का निशान है वो हमारा दस इंच पे है, ये हमारा दस इंच पे यानी कि यहाँ पे आएगा। ये साढ़े नौ इंच पे ऊपर और ये नीचे दस इंच पे, क्योंकि इसकी चेस्ट है सैंतीस चेस्ट है तो हम यहाँ पे दस इंच पे निशान लगा लेंगे। तो ये Tucks का निशान यहाँ पे दस इंच का है, इस पे हमने ये निशान लगा लिया। दो दो इंच की हमें दूरी रखनी है प्लेटों में। अब देखिए डालने का जो तरीका है तो हमारे दोनों साइड निशान बराबर आने चाहिए।
हमारे दोनों साइड निशान बराबर आ गए। अब हमें यहाँ से Plate डालनी है, तो यहाँ पे हमें आधा इंच लेना है डबल करके। और देखिए पीछे की Plate हम कैसे डालेंगे और तीरा हम कैसे काटेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे आधा इंच लिया हमने, कम करना है, इस तरीके से कम करेंगे। यहाँ पे भी हम आधा इंच लेंगे, इसको भी हमें कम करना है। यहाँ पे भी हमें आधा इंच लेना है, इसको भी कम करना है। कम करते हुए उतारेंगे। अब जो नीचे की Plate है ये हमारी मेन Plate है पप के लिए, तो यहाँ पे देखिए हम एक इंच लेंगे और इसको भी हमें कम करते हुए उतारना है। नीचे की Plate हमें एक इंच लेनी है। देखिए यहाँ पे हमने एक इंच लेके और कम करना है। देखिए यहाँ पे हमें एकदम शेप में उतारना है। अब यहाँ पे हमें ये आधा इंच, यहाँ पे भी देखिए कम करते हुए, और यहाँ पे भी देखिए आधा इंच लेना है हमें चौड़ाई में। इस तरीके से हमारी ये चारों प्लेटें डल गई। देखिए अब हमें नीचे का तीरा लगाना है। तो देखिए तीरे को हम इस तरीके से रखेंगे, आधा इंच तीरा बाहर निकलना चाहिए जब ही हमारा सही से आएगा। देखिए अब देखिए हमारा ये तीरा भी लग गया और ये Tucks भी देखिए कितने अच्छे से आए हैं। तो जो तरीका है यहाँ पे जैसे हमने आधा इंच लिया, कम करते हुए उतारना है Plate को हमें। यहाँ पे एक इंच लिया तो इसको भी कम करते हुए उतारना है, यहाँ पे भी हमें कम करते हुए उतारना है, यहाँ पे भी हमें कम करते हुए उतारना है। इस तरीके से हम कम करते हुए उतारेंगे। तो इसी तरीके से हम दूसरी साइड Plate डालेंगे, Tucks डालेंगे। और अब हमारा जो दूसरा तरीका है, अब देखिए सबसे पहले तो हम अस्तर पर कटिंग करेंगे तीरे की। तो तीरे का हमें कितना कटिंग करना है वो भी बता दूं हर साइड में। देखिए यहाँ से हमें निशान लगाना है। तो देखिए वैसे मैं हमेशा आपको तेरह इंच पे बताती हूँ, यहाँ पे हमें तेरह इंच पे निशान लगा दिया इस तरीके से। हर साइज में आप तेरह इंच पे निशान लगाएं। उसके बाद देखिए एक इंच आप यहाँ पे लें और इसको हम ऐसे करके ऐसे मिला देंगे। तो ये मैंने जो निशान लगाया तेरह इंच पे और यहाँ पे भी हमने इसको ऐसे मिला दिया। तो ये मैंने कितने चेस्ट का बताया है, बत्तीस, चौंतीस, तैंतीस, पैंतीस, यहाँ तक तो ये सही है। अब आ जाएगी छत्तीस। छत्तीस तो हैवी चेस्ट है, अड़तीस हैवी है, चालीस हैवी है, बयालीस हैवी है। तो उसके लिए देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे लेंगे हम एक इंच नीचे की साइड, बीच में हमने एक इंच लिया और उसके लिए देखिए हमें नीचे की साइड से ऐसे गोलाई देनी है, ऐसे इस तरीके से आपको निशान लगाने हैं। तो इसको आप छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस चेस्ट में इस तरीके से आप निशान लगाएं। नीचे की साइड आपको एक इंच लेना है और फिर आपको ऐसे शेप देना है। तो इस तरीके से अगर आप निशान लगा रहे हैं तो अब आपका सीना एकदम ऊपर, तीरा ऊपर नहीं जाएगा, एकदम यहाँ पे आपका अच्छे से फिटिंग आएगी। और जैसे अगर आप यहाँ पे कटिंग करते हैं चालीस छत्तीस चेस्ट के लिए तो थोड़ा ऊपर जाने की संभावना होती है। तो देखिए जो भी नए लोग हैं उनको इसी तरीके से कटिंग करनी है, क्योंकि जो हैवी चेस्ट है उसके लिए ये तरीका है। यहाँ पे आपको एक इंच लेके और नीचे की साइड गोलाई में निशान लगाना है। और बत्तीस, चौंतीस, तैंतीस चेस्ट वाले यहाँ पे तेरह इंच पे निशान लगाएं और इसको एक इंच ऊपर की साइड लेके इसमें यहाँ पे ऐसे निशान लगा दें। तो इसका भी जो तीरा है वो एकदम बराबर आएगा, ऊपर की साइड नहीं जाएगा, फिटिंग भी अच्छी आएगी। अब देखिए टक्स का जो निशान है वो मैंने आपको बता दिया किस तरीके से हमें टक्स निकालना है। हैवी चेस्ट है तो आपको दस इंच पे निशान लगाना है। अगर आपकी चेस्ट कम है, बत्तीस चौंतीस है, तो आप साढ़े नौ इंच पे निशान लगाएं। सबसे अच्छा यही तरीका है और इसी तरीके से मैं सारे ब्लाउज बनाती हूँ, वो ही आपको बताती हूँ। और जैसे हमारा टक्स लगाने का तरीका, तो देखिए जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है, जैसे हमारी चालीस चेस्ट है तो हमने दस इंच पे फिटिंग का कपड़ा निकाल लिया। चालीस चेस्ट है, हमने दस इंच पे फिटिंग का कपड़ा निकाल लिया। उसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, जो हमारा ये दस इंच का निशान है इसका हम आधा करेंगे। ये हमारा दस इंच का निशान है, इसका हम आधा करेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए कितना आ रहा है, पाँच इंच। तो हमारी ये नीचे की Plate पाँच इंच पे आ जाएगी। और नीचे की Plate हमें गहराई में देनी है, कम से कम एक इंच लेना है डबल करके, दो इंच की दूरी रखेंगे हम यहाँ पे। हर साइज में हमें दो दो इंच की दूरी रखनी है इस तरीके से, दो दो इंच की दूरी रख के हमें Plate डालनी है। तो यहाँ पे जो तरीका है जो मैं हर साइज में लेती हूँ और बत्तीस चेस्ट में लेती हूँ, चौंतीस में लेती हूँ, वो ही मैंने आपको बताया। अब देखिए पीछे की Plate की बात करें तो उसका हम कैसे डालेंगे। अब देखिए पीछे की Plate की बात करें तो देखिए एक गले के ऊपर भी होता है कि हमारा अगर गला चौड़ाई में ज़्यादा है, अगर हमारा गला यहाँ पे ये डीप गला है, देखिए इस तरीके से चौड़ाई में, तो जैसे हमने यहाँ पे बीच में निशान लगाया शोल्डर से, ये बहुत आसान और सरल तरीका है बीच में। इस तरीके से क्या है कि आप यहाँ पे कितना भी आपकी जो कमर है वो आप कपड़े को दबा देंगे, ये बीच में Plate आएगी शोल्डर से। अब देखिए यहाँ पे चौड़ाई में हमने गला बनाया, तो आप इस Plate को यहाँ पे थोड़ा इस तरीके से भी कर सकते हैं, आधा इंच, क्योंकि यहाँ पे गला है तो गले के पास अगर Plate को डालेंगे तो नहीं अच्छा लगेगा, चौड़ा गला बनाया है। और वैसे तो यही तरीका अच्छा है कि बीच में से हम निशान लगाएं और Plate डालें। अब देखिए कई तरीके हैं, तो मैं आपको गुमराह नहीं करती हूँ ना मैं आपको कुछ गलत बताती हूँ कि नहीं आप ऐसे ले लें। तो देखिए कुछ लोग इस तरीके से लगाते हैं, पाँच इंच ले लिया हमने यहाँ पे ऐसे निशान लगा लिया, चार इंच ले लिया ऐसे निशान लगा लिया। तो इसका कुछ नाप तोल नहीं है, चार इंच पे पाँच इंच पे, कि जब हम गले की चौड़ाई ज़्यादा लेते हैं तो थोड़ी Plate को हम इधर कर देते हैं। अगर आपके गले की चौड़ाई कम है, ऐसा ही है, थोड़ा डीप है और लंबाई में, तो आप यहाँ पे बीच में से ऐसे निशान लगा के ये निशान लगा लें। अब देखिए Plate डालने का जो तरीका है इससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। जब हमारी फिटिंग की जब बात करें तो फिटिंग में भी बहुत फ़र्क पड़ता है। जब हम ये Plate कम दबाते हैं, जैसे हमने यहाँ पे आधा इंच की Plate दबा दिया, कपड़ा आधा इंच लिया और हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी, तो थोड़ा सा पीछे से उठा उठा सा रहेगा। हमें यहाँ पे एक इंच लेना है हर साइज में। ऐसा नहीं कि आपने चालीस चेस्ट का बनाया तो आप सवा इंच ले लें, ऐसा नहीं, बस एक इंच ले लें। एक इंच के आप यहाँ पे Plate डालें हर साइज में, तो आपकी एकदम फिटिंग में कोई कमी नहीं रहेगी, आपकी एकदम अच्छी फिटिंग आएगी। और यहाँ पे देखिए Plate डालने का जो तरीका है वो कम करते हुए आपको डालनी है। देखिए इस तरीके से डालनी है, कम करते हुए। अब देखिए इसकी लंबाई की बात करें तो Plate की लंबाई कम से कम पाँच इंच होनी चाहिए, पाँच इंच की होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ से तो हमारा दब गया और यहाँ से भी हमारी ये कमर दबनी चाहिए। बस आपको शेप आना चाहिए Plate डालने का। जो हम कम करते हुए उतारते हैं ना, जैसे हमने यहाँ पे एक इंच लिया कम करते हुए उतार रहे हैं, इस तरीके से आपको उतारना आना चाहिए। देखिए इस तरीके से यहाँ पे झोल नहीं आनी चाहिए। और यहाँ पे हमें लंबाई पाँच इंच की लेनी है। अगर आप चार इंच की लंबाई भी रखते हैं तो भी चलेगा, लेकिन इसकी लंबाई ज़्यादा नहीं रखें, छः इंच की लंबाई ना रखें, पाँच इंच की काफ़ी है। यहाँ पे जो मैंने आपको पीछे की Plate का तरीका बताया उसी तरीके से डालें, आपको कुछ ज़्यादा सोचना नहीं है कि हम कैसे डालें। देखिए एक इंच की आपको चौड़ाई लेनी लेनी है, हर साइज में ले लें, ऐसा कुछ नहीं है कम है ज़्यादा है, क्योंकि एक इंच तो होना ही चाहिए डबल करके। अगर आप पौने इंच लेते हैं तो भी चलेगा, अगर आपका कपड़ा कम है तो आधा इंच भी चलेगा, लेकिन जो तरीका है वो एक इंच का होना चाहिए।
तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको जैसे आपने कमेंट किया उसी तरीके से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। अब यहाँ पे देखिए जो मैंने तरीका बताया पफ के लिए, अब देखिए अगर आप पे फिटिंग बिल्कुल नहीं आती है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में देख लें। अभी मैंने फोर टक्स तीरे वाले का जो फिटिंग है और गले में पाइपिंग कैसे लगाएं तो वो सब मैं आसान और सरल तरीके से आपको बताती रहती हूँ, तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें। अभी मैंने फोर टक्स की फिटिंग डाली है तो उसको भी देखें। देखिए छोटी छोटी बातों से ही आप लोग सीखेंगे और जैसे मैं आपको बताती हूँ उसी तरीके से आप बनाइए तो मैं आपको एकदम गारंटी लेती हूँ कि आप अच्छे से सिलाई सीख जाएंगे। जो आसान और सरल तरीका वो ही मैं आपको बताती हूँ। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट जरूर कीजिए। और जो नए लोग हैं वो हमारी वीडियो को देख रहे हैं और उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इससे क्या है कि जो हम नई वीडियो डालते हैं उसका भी नोटिफिकेशन आपको मिल जाता है। धन्यवाद।